वायम से ही नहीं वायम शरीर ही नई बल की दिमाग को भी तेज रखने में उपवयोगी साबित होता है तना और शिर्दर्दा और डिप्रेशन जैसी कई समश्याओं को नेवित वायम की मदस्क पर मिया ठीक किया जा सकता है रोजन वायम करने से सेरीर में कोलेस्टरल के स्थार को भी समानी किया जा सकता है वायम से वायम जरूरी क्यों है तो वायम जरूरी इसलिए है मनुष्य की जीवन में वायम का मौत वो कितना है यहां बात शायद हम से काफी लोग भूल गए लगता है इस वेस्ट दुनिया में इंसान के पास न तो अपने लिए समय है और दो सो के लिए तो भूल ही जाए स्कुल जाने वाले बच्चों को जहां जितनी पड़ाई की मौपको की बारे में ज़्यादा बताया जाता है उने उतना ही अपने शेहत के बारे में कम बताया जाता है पिछले कुछ वर्सों से यहां देखा गया है चोटे-चोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल टेबलिट है जहां इन बच्चों को पार्क में जाकर खेलना वायम करना चाहिए हुआ अपने स्मार्ट पोन में व्यस्त है युवा और बोडो का भी ऐसा ही हाल है हमें अपने लाइफस्टाइल को बदलना ही होगा वायम एक महत्यपूर्ण ऐसा अंग है सब को समझना चाहिए तो चलिए लेते हैं वायम क्या होता है वायम का अर्थ है अपने शरीर को अच्छी तरह से रोजना नियान से अपने शरीर को अपनी सिमा से आगे धके ना स्वस्त के लिए वायम आत्यान तावशक है वायम करने से मनुष्य का केवा स्वस्त और उसका दिमाग ही स्वस्त रहता है यही प्रतिक बी सारे भाइदे होते हैं वायम हमें तंद्रुस्ता और स्वस्ता रखने के लिए सबसे जारा सहयाता करता है वायम का मौत हमें वायम करके ही मालम चलता है वायम करने के लिए सही स्थान और समय वायम करने के लिए आत्यादी करूशनी और स्वच्चा हवा अवश्यक है इसलिए करने के लिए सबसे अच्छी जगा है इस्थान में खुली हावा बहा होता है वायम की प्रकार सभी को अपनी दिंचर्जा में नियन से वायम करना चाहिए हम अलग-अलग प्रकार की वायम कर सकते हैं जिससे की सुबह-सुबह उपर डालना सैकल चलाना कूद उड़ बठेक ल का प्रकार से श्रयलिक वायम की आर्ट ढालना आसान काम नहीं है लेकिन मुश्किल भी तो नहीं है जानते है वायम का महत्रो उसे होने वाली नीमत वायम करने में से Arkansas ग्लich और चौरा गलाता है श्रहेंट कर से र्थ राग यज में में ऋंकर खोंद का भाव भी बाहतर में से होता है, निमीत रूप से वयायम करने से, मेटरगरलिजम बहायतर होने के साथ ही कैलरिज भी तेज़ी से बहलना होती है, और वज़न नियंत्रन में रहता है, शरील में डियाविटी जाय से रोग नहीं पनब पाते जिससे आपकी lifestyle बहतर बन रहती है बन लेती है शेरीर में diabetes आदि जैसे रोग नहीं पनपते नियम से वयम करने से रख्तचाप से जुड़ी समयशा ही कम हो जाती है एक्सपर्ट बताते है कि जो मेलाय रोज कसरत करती है उन्हें उच्छा रख्तचाप होने का खत्रा बच्चाती प्रतिश्चत कम हो जाता है वयम शरीर ही नहीं बलकि दिमा को भी तेज रखने में उपयोगी साबित होता है तना शिर्दरदाव डिप्रेशन जैसे कही समयशा को नेमित वयम की मदद से ही ठीक किया जा सकता है इसलिए वयम करना बहुत ही जरूरी है इस दुनिया में लगवग परतिक विक्ति है समय किसी में किसी रोगी से घीरा ही होता है और उन रोगों से बचने के लिए हर कई वेक्ति डॉक्टर या चिकिस्सक के पास जाता है प्रति दिए वयम करने शेरीर को शंती शक्ती तता स्कूर्थी मिलती है अगर हम वयम को अपना लेंगे एक बड़ी चीकिस्सक का कथन है कि जो डॉक्टर दवाईव पर ज्यादा वरोशा किये बिना अपने रोगी को सवस्त शुदार दे वही सबसे गुद्धि मना और अच्छा डॉक्टर का लाता है बड़े बड़े शुद करता करना है कि आज की यूग में मनुश्य रोगों से कम और दवाईव की कारण ज्यादा मर रहे है मनुश्य को दवाईव से नहीं बलकि वयमा और योग से ही अपना स्वस्त मलबूर बना होगा वयम करने वहले वेक्टी का शेरी हमेच अफ्यट रहता है कि आपकेय की प्रकार वय यह थे चुस्ता कि वह भ्यक्ती स्वस्ता की क्याकिस होatti है और यहीं उसकी सपलता का भी मुख्य कारण होता है, स्वास्त वेक्ति नीची तरुप से खुश रहता है, और जो वेक्ति खुश नहीं है, वह नीची ते शेरिक या महाशी तरुप से बीमार है, बीमार होने पर वेक्ति स्वास्त होना चाहता है, और प्रयास भी करता है, पर वहीं और जके सी ग्रुता है। और परिस ओने का मतलव आत्मा को अमरूत देना और चिंता करना उसका जहर है। जो शिरीट और मानस्री ग्रुप से स्वस्तथ है वहीं दुनिया में सबस्क्रामें रही है। अच्छा स्वस्त दोने हैं ज्च्वार का वरदान है। मेटबलिजम कुपतीज रखने में निमीद वायम अपभी की थाबित होता है निमी पुरुप से वायम करने से मेटबलिजम बेहतल होने के साथ यह क्यालरी भी तीजी से बर्न होती है और वायम से अच्छा होता है पहलों पेट के बाल सिधा लेड जाना और दोनों हप उमाते कि नीचे टिकाए दोनों पेरों पर पंजू के साथ रखे फिर रहने के लिए कुछ सी एक्जरसाइज करना बहुत ज़रूरी है अब कहां पर भी जा सकते हैं और एक्जरसाइज कहीं पर भी कर सकते हैं अब जिन भी लगा सकते हो अब बाहर भंने को भी जा सकते हो लेकिन वायम करना बहुत ज़रूरी है Health is wealth इसलिए ही अपने सुना हुआ है कि वेल्थ अज़र अच्छी रहे तो वेल्थ ही काम आएंगी अज़र हेल्थ काम नहीं करें तो वेल्थ कुछ काम की नहीं रहेंगी Thank you शुर दर्दाओ and depression जैसे मुक्ती समश्याओं को नेवित वेल्थ की मदा स्रिक्पम या ठीक क्या जा सकता है जहीर दिए कोलेस्टोल के स्थर को भी समानि के लिए जा सकता है वेल्थ वेल्थ कर है मनुष्य की जीवन में वेल्थ का मौत ही कितना है यहां बाक शायद हम से काफी लोग भूल गए लगता ही इस वेस्ट के दुनिया में इंसान के पास न तो अपने लिए समय है और दो सो के लिए तो भूल ही जाहिए स्कुल जाने वाले बच्चों को जहां जितनी पड़ाई की महत्कों की बारे में ज़्यादा बताया जाता है उन्हें उतना ही अपनी शेहत के बारे में कम बताया जाता है पिछले कुछ वर्सों से यहां देखा गया है चोटे चोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल टेबलेट है जहां इन बच्चों को पार्क में जाकर खेलना वायम करना चाहिए वह अपने स्मार्ट पोन में व्यस्त है यूआ और बडो का भी ऐसा ही हाल है हमें अपने लाइफ स्टायल को बदलना ही होगा वायम एक महत अपूर्ण ऐसा अंग है सब को समझना चाहिए तो चलिए लेते है वायम के बारे में संपूर्ण जानकारी वायम क्या होता है वायम का अर्थ है अपने शरीर को अच्छी तरह से रोजना नियम से अपने शिरीव को अपनी सिमा से आगे धके ना स्वस्त के लिए वायम अत्यान तावशक है वायम करने से मनुष्य का किवा स्वस्त और उसका दिमाग ही स्वस्त रहता है यही प्रतिक बीमारी पुद्दूर करने का सबसे अच्छा उपा है वायम करने से हमें बहुत सारे भाइदे होते हैं वायम हमें तंद्रुस्ता और स्वस्ता रखने के लिए सबसे जारा सहयाता करता है वायम का मोथ तो हमें वायम करके ही मालूम चलता है वायम करने के लिए सही स्थान और समय वायम करने के लिए अत्यादी के रूशनी और स्वच्छा हवा अवश्यक है इसलिए खुली राकी वायम करने के लिए सबसे अच्छी जगा है इस्थान में खुली हवा बहा होता है वायम की प्रकार सभी को अपनी दिंचर्जामी नियन से वायम करना चाहिए हम अलग अलंग प्रकार के वैयान कर सकते हैं जिससे की सुछ सुछर उटर उटर अलना साइकल चलाना कुद वूद बठेक लंबी कुद गोला फिक अलग अलग परकार की सैकल चलाना युदिने खेड़ों में भाग लेना फुट्वाल की के ठोकी चलना फास्ट ट्रगिंग करना वायम करना हमारी शेरी के लिए उतना ही जरूर है जितना भोजन करना या पानी पीना नेमित वायम सब्सक्राइब करने से मास्पीश्ट टालना आसान काम नहीं है लिकिन मुश्किल भी तो नहीं है जानते हैं वायम का मुहपलों उसे होने वाले लाग नेमित वायम करने से मास्पीश्ट